जय जिनेन्द्र। श्री पार्श्व पुराण मंगलाचरण। मोह महातम दलन दिन तपल छमी भरतार, ते पारस परमेश मुभुक्त होहु सुमति दातार। वामानंदन कल्पतरु जयो जगत हितकार, मुनिजन जाकी आश करी जांचे शिव फलसार। पद्यार्थ। मोह रूपी बड़े भारी अंधेरे का नाश करने के लिए जो सूर्य के समान है, तप रूपी लक्ष्मी के जो स्वामी हैं, ऐसे भगवान पार्श्वनाथ मुझे उत्तम बुद्धि देवें। वामा देवी के पुत्र और कल्प वृक्ष के समान संसार का हित करने वाले भगवान पार्श्वनाथ की जय हो, जिनसे मुनि लोग भी आशा करके मोक्ष के उत्तम फल को मांगते हैं। वे भगवान संसार के तिलक अर्थात सर्वश्रेष्ठ हैं। सज्जन रूपी कमलों को प्रसन्न करने के लिए सूर्य है, जगत के प्राणी मात्र के बंधु हैं, अनंत और अनुपम गुणों के समुद्र हैं। राग रूपी मत वाले हाथी के दांत उखाड़ने को अत्यंत बलवान है। अंतरंग व बहिरंग लक्ष्मी के पति अरिहंत हैं और अतुल यश के स्वामी हैं। उनकी महिमा को बड़े बड़े मुनि भी जपते हैं और वे ही आदि से अंत तक सबको शरण देने वाले हैं। वे आनंद के करने वाले पार्श्वनाथ भगवान सदा मेरे मन में बसे रहें, जो निर्मल ज्ञान को देने वाले हैं, संसार की सब विद्याओं के ईश्वर हैं, कामदेव रूपी हाथी के लिए सिंह के समान हैं, जिनके मुख रूपी चंद्रमा को देखकर बेचारा चंद्रमा भी लज्जित हो जाता है और जिनके नाम रूपी मंत्र के प्रभाव से पाप रूपी सांप डरकर भाग जाता है, ऐसे अश्वसेन कुल के चंद्रमा भगवान पार्श्वनाथ की जय हो।
जिनके चरणों को इंद्र व चक्रवर्ती भी पूजते हैं। हे भगवान, इस अपार संसार रूपी समुद्र से आप मुझे तार दें, क्योंकि आप ही नाव के समान तरण तारण हो। भगवान पार्श्वनाथ के चरण कमलों में एकाग्र मन हो। जो भव्य जन अपने हृदय में धारण करता है, बाघ और सिंह आदि क्रूर पशु भी उसके वश में हो जाते हैं। भयंकर जहरीला सांप भी उसको नहीं काटता है। भूत, प्रेत, वैताल और ब्याल यानी मत वाला हाथी तथा शत्रु आदि भी अपने हृदय में शंका धारण करते हैं, अर्थात उसे किसी प्रकार की हानि नहीं पहुंचा सकते हैं। शाकिनी, डाकिनी, अग्नि और चोर भी किसी प्रकार का भय उत्पन्न नहीं करते हैं। उसके समस्त रोग और शोक नष्ट हो जाते हैं तथा विपत्तियां पास तक नहीं फटकती। अधिक क्या कहें, अनादिकाल के बंधे हुए कर्म भी छूट जाते हैं, तो विघ्नों का विनाश हो जाना कौन सी बड़ी बात है। अनादिकाल से चारों गतियों में भ्रमण करते हुए मैंने बहुत समय व्यर्थ ही खो दिया। सुख की आशा रूपी प्यास सदैव बनी रही, परंतु उसको शांत करने वाला जल कहीं भी नहीं मिला। सुख को करने वाले जिनेंद्र भगवान आज तक मेरे हृदय में नहीं आए, परंतु अब मेरे कोई विशेष पुण्य कर्म का उदय आया है, जिससे भगवान के चरण कमल रूपी चिंतामणि रत्न की प्राप्ति मुझे हुई है। अब मैं इस रत्न को अपने हृदय कोश में संभाल कर रखूंगा तथा निर्धन मनुष्य के धन के समान इसे क्षण भर भी विस्मृत न होने दूंगा। प्रमाद रूपी चोर को दूर करने के लिए अब मैं भगवान पार्श्वनाथ के गुणों का वर्णन करूंगा। भावार्थ। कवि ने प्रारंभ में मंगलाचरण के रूप में भगवान पार्श्वनाथ की स्तुति की है।
कवियों के वर्णन में प्रभु भक्ति ही सम्यक्त्व कहलाती है। ये भक्ति साधारण नहीं, असाधारण है। ऐसी भक्ति करते समय भक्त और भगवान के बीच किसी प्रकार का भेद नहीं रहता। भक्त उसमें इतना तल्लीन हो जाता है कि सिवाय उस भक्ति के उसका उपयोग सब तरफ से पूर्णतः हट जाता है। अपने राग द्वेष आदि विकार भावों के कारण ही अपनी शांति खोकर अशांत बना हुआ भक्त जब भगवान की निर्विकार रूप अवस्था का चिंतन करता है तो उसे परम आह्लाद होता है कि अहो, मैं भी द्रव्य और गुणों की अपेक्षा भगवान के समान परम शांत, वीतराग, निर्विकार, अखंड आनंद स्वरूप ज्ञान पिंड हूं। इस प्रकार अपने स्वरूप का निश्चय करके ज्ञानावरणादि द्रव्य कर्मों से, राग द्वेष आदि भाव कर्मों से तथा शरीर आदि पौद्गलिक 9 कर्मों से अपने को भिन्न अनुभव करता हुआ तीव्र पुण्य बंध करता है, जिससे इसकी सभी लौकिक बाधाएं स्वतः ही दूर हो जाती हैं। सो ठीक ही है, जिस जिनेंद्र रूपी भक्ति अर्थात सम्यक्त्व के प्रभाव से ये जीव सदा के लिए ही संसार से छूटकर मोक्ष को प्राप्त कर लेता है, तो उससे लौकिक बाधाओं का दूर हो जाना कौन सी बड़ी बात है। जीव का लक्षण उपयोग है। वो निरंतर अशुभ, शुभ या शुद्ध रूप से परिणमन करता ही रहता है। शुद्ध उपयोग में तो विशेष रूप से साधना किए हुए भव्य पुरुष ही टिक पाते हैं, परंतु साधारण मानव जिसने शांति मार्ग में अपना कदम उठाया ही है, शुद्धोपयोग में अधिक नहीं टिक पाता है। फिर भी वो सच्चे देव शास्त्र गुरु के संपर्क में पहुंचकर शुभोपयोग में लगा रहता है, ताकि अशुभ से बच सके। इसलिए कविवर भूधर दास जी ने जिन वाणी का सतत अभ्यास करके प्रमाद रूपी चोर को दूर करने के लिए भगवान पार्श्वनाथ के गुणों का वर्णन करने का सुनिश्चय किया है। वास्तव में ये भक्ति ही मुक्ति प्राप्त कराने वाली है। जिस प्रकार खेती अनाज की प्राप्ति के लिए की जाती है, न कि भूसे के लिए। भूसा तो स्वयमेव ही प्राप्त हो जाता है।